दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वजन को कम करने के लिए और जो हमारे पेट के ऊपर चर्बी जमा हो जाती है उसको कम करने का एक बहुत ही अच्छा और प्राकृतिक नुस्खा, एक चमत्कारी नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, कोई भी इंसान मोटा दिखना पसंद नहीं करता और कोई इसको मोटा बोलता भी तो बड़ी शर्मिंदगी की बात लगती है, बुर, बुरा लगता है, गुस्सा आता है। और हर इंसान मोटापे से छुटकारा पाने के लिए बहुत सारी कोशिशें करता है, लेकिन उसके बाद भी बाद भी यदि आपको निराशा ही हाथ लगी है तो आप निराश ना हो। आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही अच्छा नुस्खा, एक बहुत ही अच्छा ड्रिंक, जिससे आप अपने फैट से छुटकारा पा सकते हैं, मोटापे से छुटकारा पा सकते हैं। ये एक ऐसा चमत्कारी उपाय है जिसके, जिससे आप बहुत आसानी से अपने मोटापे से और फैट से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, यह चमत्कारी ड्रिंक आपके पेट के ऊपर जो जमा हो गई है चर्बी और जो वजन बढ़ गया है उससे आपको ये बहुत आसानी से निजात दिला पाएगा। इसके लिए सामग्री हमें चाहिए नींबू, एक बड़ा नींबू और हरा धनिया, कुछ पत्तियां हरे धन की, बस ये दो चीजें चाहिए। अब इसको बनाने का तरीका देख लेते हैं। दोस्तों, इस नींबू का रस लें और ये हरा धनिया छोटा-छोटा काट लें और एक इसमें डालना है आपको एक कप पानी, 200 ग्राम के करीब पानी आप इसमें डाल लें और एक मिक्सर में इसको डालकर अच्छे से इसको, इसका पेस्ट वो बना लें, एक जूस जैसा बना लें इसको। और इसमें आवश्यकता अनुसार यदि आप चाहें तो एक चुटकी, सिर्फ एक चुटकी काला नमक डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालना, ठीक है। ये ड्रिंक जो आपके शरीर से वजन को कम करेगा, पेट की चर्बी कम करेगा, आपका ड्रिंक बिल्कुल तैयार है। अब हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं दोस्तों कि हरा धनिया और ये नींबू किस तरह से ये हमारे शरीर से वजन कम करने के लिए किस तरह से हेल्पफुल है। धनिए में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। ये शरीर में सेल्स को पुनर्जीवित करता है और गुर्दों को सही तरीके से कार्य करने में मदद करता है। धनिया में बहुत से खनिज पदार्थ होते हैं जिनसे गुर्दे मजबूत होते हैं। विषैले तत्व हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं और गुर्दों में जो चर्बी जमा होती है उसको भी यह कम करता है। दोस्तों, इसी तरह नींबू, नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और बी होते हैं जो हमारी सेहत के लिए और शरीर के लिए और गुर्दों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। यह गुर्दे की सफाई करने में भी बहुत महत्वपूर्ण है। नींबू में सोडियम कम होता है और पोटेशियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है।
जो कि किडनी के लिए बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, ये दोनों चीज़ें गुणों से भरपूर हैं और ये वजन कम करने के लिए बहुत अच्छी हैं। इस नुस्खे का रहस्य ये दोनों सामग्रियों के मिश्रण की वजह से है। ये दोनों मिलकर एक ऐसा ताकतवर मिश्रण बनाते हैं जो शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में और पाचन शक्ति को बढ़ाने में काफ़ी मददगार हैं। दोस्तों, जिससे मोटापा कम हो जाता है और किडनी भी हमारी अच्छी हो, अच्छी रहती है। इस्तेमाल करने का तरीका, आप इस ड्रिंक को डेली सुबह बनाएं और खाली पेट पी लें और उसके बाद आधा घंटे के बाद आप नाश्ता करें। पाँच दिन तक इसका इस्तेमाल करें और पाँच दिन के बाद आप दस दिन का फिर रेस्ट लें। दस दिन में आप इसको इस्तेमाल ना करें और दस दिन के बाद फिर इस उपाय को रिपीट करें। इसी तरह से आप इसको लेते रहें जब तक आपके शरीर से फैट और मनचाहा रिजल्ट आपको चाहिए, तो जब तक आप उस स्टेज पर ना पहुंच जाएं, जब जब तक आपके पेट की चर्बी आपकी जरूरत के अनुसार खत्म ना हो जाए, वजन कम ना हो जाए, जब तक आप इस उपाय को रिपीट करते रहें। हमें उम्मीद है और हंड्रेड परसेंट यकीन है कि आपकी चर्बी, पेट की चर्बी और शरीर से वजन आपका बिल्कुल जल्दी खत्म हो जाएगा, वो भी बिना एक्सरसाइज के। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह उपाय, हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। Till then, bye bye and take care.
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.